Hello student, welcome to S J Academy. आज हम लोग पढ़ने वाले अपना trigonometry का पार्ट टू। इससे पहले हम लोगों ने ट्रिपलेट फॉर्म पे अच्छे से पॉइंट के पूरा सारा कवर किया था। आइए देखते हैं आगे, धीरे धीरे करके सारी बात समझ में आ जाएगी। बस थोड़ा सा साथ देते रहना, धीरे धीरे करके सारी बातें मैं आपको समझा दूंगा। अप टू मेंस लेवल का एक भी क्वेश्चन ऐसा ना हो जो आपको ना आया करना। कम से कम सेकंड में भी कराएंगे, कंसेप्ट के साथ चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो समझिए बस आप, ठीक है। चलो, तो हम लोगों ने जो कल पढ़ा था वो हमारा था, हम लोगों ने पढ़ा था ज्योमेट्रिक फंक्शन में क्या क्या नाम यूज होते हैं। फिर मैंने आपको बताया था कि trigonometry में पाइथागोरस मेथड क्या होता है। फिर मैंने बताया था ट्रिपलेट मेथड को कैसे हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, उसको हम लोग कैसे यूज़ करते हैं, वो सारा चीज़ें मैंने आपको क्या किया था अच्छे से बताया था, ठीक है। चलो, तो आज मैं आपको जो बताना चाह रहा हूँ, आप देखिएगा, आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है हमारा sine A equal to cos B कब बराबर होता है, होता है तो क्यों होता है, सारी चीज़ें हमें समझना है। चलो देखिएगा, समझिएगा आप। यहाँ पे आपको पता है कि साइन जीरो डिग्री का मान क्या होता है, जीरो होता है। कॉस जीरो डिग्री का मान क्या होता है, तो आप बोलेंगे वन होता है। तो आप समझिएगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, देखिएगा। चलो, मैंने कहा साइन थर्टी डिग्री का जो वैल्यू होती है वो होती है वन बाई टू। टेबल पूरा अच्छे से रिप्रेजेंट करना मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन मैं जो चीज़ सिखाना चाह रहा हूँ आप वहाँ पे ये सीखिएगा। चलो, कॉस थर्टी का मान कितना होता है, तो आप बोलेंगे वन बाई टू। तो मैंने कहा साइन थर्टी का मान होता है वन बाई टू, तो मैंने कहा कॉस सिक्सटी का मान कितना होता है, तो आपने बोला कि वन बाई टू। तो यहाँ से आपको बात ये समझ में आ गई कि यार साइन थर्टी का मान और कॉस सिक्सटी का मान आपस में क्या है ना, बराबर है। क्या है आपस में, बराबर है। तो आपको यहाँ से एक रूल निकला, ये निकला, चलो, कि मान लो अगर साइन ए हो इक्वल टू कॉस बी के बराबर हो सकता है, कब होगा, जब आप बोलोगे ए प्लस बी का सम कितना हो जाए नाइन्टी डिग्री के बराबर। कितना हो जाए, नाइन्टी डिग्री के बराबर। कैसे, फिर समझते हैं। देखो, जैसे मैंने कहा साइन पैंतालीस डिग्री का जो वैल्यू होती है वो होती है वन बाई रूट टू होती है, ठीक है। फिर मैंने कहा कॉस पैंतालीस डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, तो आपने बोला वन बाई रूट टू होता है। फिर यहाँ समझ में आया कि कॉस पैंतालीस डिग्री का मान और साइन पैंतालीस डिग्री का मान जो है आपस में बराबर है, आपस में क्या है, बराबर है। और यहाँ से हमारा रूल भी सेटिस्फाई कर रहा है यहाँ पे कि ये देखो पैंतालीस डिग्री है, ये भी पैंतालीस डिग्री है। तो आप आराम से बोल सकते हैं कि अगर मैं इसको नाम ए दे देता और इसको भी नाम में अगर ए देता यहाँ पे, तब भी आप यही बोलते कि ए प्लस ए जो होगा वो कितने के बराबर होगा, तो नब्बे डिग्री के बराबर होगा। कितना होगा, नब्बे डिग्री के बराबर होगा, ठीक है। चलो फिर और देखते हैं यहाँ पे समझने के लिए, देखो आगे चलो, देखो हमने कहा साइन ले लेते हैं और एक तरफ ले लेते हैं कॉस। तो साइन जीरो डिग्री ले लिया, फिर मैंने चलो मान लो थर्टी डिग्री ले लिया, फिर मैंने लिया फोर्टी फाइव डिग्री, फिर मैंने लिया सिक्सटी डिग्री, फिर मैंने ले लिया नाइन्टी डिग्री। फिर आपको यहाँ पे वैल्यू जाननी है और वैल्यू जानते हो ये कहना है भाई साइन जीरो, साइन जीरो का जो मान होगा वो आपका क्या होगा, तो आप बोलेंगे जीरो डिग्री होगा।
ठीक है। साइन जीरो डिग्री का मान जो होगा वो जीरो होगा, ठीक है। साइन थर्टी का मान कितना हो जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, वन बाई रूट टू हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, तो रूट थ्री बाई टू हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, वन। फिर आपको ये समझ में आया, यहाँ पे मैंने एक चीज़ बताई थी आपको, देखते हैं कि इसमें क्या करना है। देखो थोड़ा समझने की कोशिश करना है यहाँ पे। जैसे मैंने बोला कि साइन थर्टी का मान और कॉस सिक्सटी के मान के क्या होता है ना, बराबर होता है वैल्यू के। कैसे, तो आपको पता है कि साइन थर्टी जो होता है वन बाई टू होता है और कॉस सिक्सटी कितना होता है वन बाई टू, आपस में बराबर होगा। और मैंने ये भी कहा था बराबर कब होगा, जब इन दोनों का सम जो होगा वो कितने के बराबर होगा, तो नाइन्टी डिग्री के बराबर होगा। कितना होगा, नाइन्टी डिग्री। आराम से बोल सकते हो साइन अगर टेन है तो कॉस एट्टी के बराबर होगा, साइन अगर फिफ्टीन डिग्री है तो ऑटोमेटिक साइन फिफ्टीन है तो कॉस कितना होगा, पचहत्तर डिग्री, क्योंकि भाई इनका सम जो है ना वो नाइन्टी डिग्री के बराबर होना चाहिए, नियम है। कैसे नियम है तो आप देखिएगा यहाँ पे, देखो यहाँ पे समझो, चलो देखो साइन जीरो का मान जो है वो कॉस नाइन्टी के बराबर है, साइन थर्टी का जो मान है कॉस सिक्सटी के बराबर है, साइन फोर्टी फाइव का मान जो है वो कॉस फोर्टी फाइव के बराबर है, साइन सिक्सटी का मान जो है कॉस थर्टी के बराबर है, और साइन नाइन्टी का मान जो है वो कॉस जीरो डिग्री बराबर है। रीजन क्यों, यहाँ पे जो मैं बताना चाह रहा हूँ आपको, देखो तो साइन जीरो डिग्री है तो कॉस को पूरा पूरा नब्बे लेना पड़ेगा ना, और मान लो साइन अगर नब्बे है तो कॉस को पूरा पूरा जीरो डिग्री लेना पड़ेगा। अरे यही तो नियम है, यही तो नियम है। ये दोनों आपस में क्या करते हैं, इनका एंगल का जो समय हमेशा कितना होना चाहिए, नाइन्टी होना चाहिए। तो यही ये चीज बोलना चाह रहा है कि साइन ए कुछ भी ले लो कॉस बी के तभी बराबर हो पाएगा जब इन दोनों का सम हमेशा आपस में कितना होगा, तो आप बोलेंगे नाइन्टी डिग्री होगा। कितना होगा, नाइन्टी डिग्री। यही तो मैं समझा रहा था यहाँ पे, देखो चलो तो आपको चला कि कॉस अगर साइन अगर जीरो डिग्री जीरो है तो अगर ये जीरो है तो पूरा पूरा कॉस नाइन्टी ले लेगा, पूरा पूरा कॉस नाइन्टी ले लेगा। अगर ये थर्टी है तो ये सिक्सटी ले लेगा, अगर ये फोर्टी फाइव है तो ये भी फोर्टी फाइव ले लेगा, अगर ये थर्टी सिक्सटी है तो इसे थर्टी लेना पड़ेगा, तभी तो नब्बे बनाएगा ना। अगर उसको नाइन्टी है तो इसका जीरो हो जाएगा। ये होता है रिप्रेजेंट करने का तरीका, ठीक है। मतलब आप बोल सकते हैं कि साइन और कॉस का एंगल का अगर सम करो तो नाइन्टी के बराबर होगा, तो उनकी आपस में वैल्यू क्या हो जाएगी, बराबर। जैसे कल किसी ने बोला कि साइन तेईस डिग्री दिया है तो कॉस कितने डिग्री के बराबर होगा, आप बोलोगे नाइन्टी में से अगर तेईस हम लेस कर देंगे तो आप बोलेंगे सिक्सटी सेवन डिग्री बनेगा, तो आप बोलोगे ये आ जाएगा सिक्सटी सेवन डिग्री के बराबर। क्या हो जाएगा, सिक्सटी सेवन डिग्री के बराबर। कल अगर बोल दे साइन पच्चीस डिग्री है तो कितने के बराबर होगा, तो आप बोलोगे ये कॉस कितना आ जाएगा, कॉस कितना आ जाएगा, आप बोलेंगे सिक्सटी फाइव डिग्री के बराबर हो जाएगा। कल अगर किसी ने बोल दिया कि साइन पंद्रह डिग्री की जो वैल्यू कितने के बराबर होगी, तो आप बोलोगे कॉस सेवेंटी फाइव। फिर अगर बोल दिया कि साइन सेवेंटी फाइव डिग्री की वैल्यू कितने के बराबर होगी, तो कॉस पंद्रह की। तभी आप देखते होंगे कि जो साइन पंद्रह का मान जो होता है वो हमेशा कॉस सेवेंटी फाइव डिग्री के क्या होता है ना, बराबर होता है, root three one minus two root two, ये वैल्यू होती है।
तो ये चीज जस्ट रिवर्स होता है, क्या होता है, उल्टा होता है इनका। इनका सम का एंगल क्या होना चाहिए, तो आप बोलेंगे सम का एंगल क्या होना चाहिए, हमेशा नाइंटी होना चाहिए। क्या होना चाहिए, नाइंटी। तो आप समझ गए होंगे इस ग्राफ को देखो, जो इसका जीरो है वही इसका नाइंटी है, जो इसका नाइंटी है वही इसका जीरो है, जो इसका थर्टी है ऑटोमेटिक सिक्सटी के बराबर होगा, और जो इसके फोर्टी फाइव के बराबर है उसके फोर्टी फाइव के बराबर होगा, जो इसके थर्टी सिक्सटी के बराबर है तो नाइन्टी करने के लिए इसको थर्टी होना पड़ेगा, इसकी वैल्यू इसके बराबर है, ठीक है। चलो इतनी बात आपको समझ में आ गई। फिर आपने ये सीख लिया यहाँ पे कि जो साइन ए है, मतलब साइन ए हमेशा कॉस बी के बराबर होगा, कब, जब ए प्लस बी की वैल्यू कितनी गिवन होगी, नाइंटी डिग्री होगी। कितनी होगी, नाइंटी डिग्री। आपने ये चीज समझ ली, ठीक है। तो इस पर एक क्वेश्चन आता है, समझिएगा आप। जैसे क्वेश्चन पहला दे दिया एग्जामिनर ने कि sine two x equal to cos x है, तो x की वैल्यू क्या होगी, आपसे एग्जामिनर ने पूछा है। तो आप बोलेंगे साइन कॉस वही बराबर हो सकता है जब इनका एंगल आपस में क्या हो, नब्बे के बराबर हो, ठीक है। तो आप बोलोगे थ्री एक्स इक्वल टू कितना आ गया, नाइन्टी डिग्री, तो x की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई, थर्टी डिग्री। आप आराम से बोल सकते हो जो ये पूछ रहा था वो पूछ रहा था साइन सिक्सटी, और इधर जो पूछ रहा था वो पूछ रहा था कॉस थर्टी। आप देखो ना, सेम ये सिक्सटी और थर्टी मिला के नब्बे के बराबर नहीं हुआ क्या? इसकी वैल्यू देखोगे तो रूट थ्री बाई टू, इसकी वैल्यू देखो साइन सिक्सटी की value root three by two और कॉस थर्टी का मान रूट थ्री बाई टू, आपस में क्या होता है ना, हमेशा बराबर होता है। क्या होता है, हमेशा बराबर। चलो एक क्वेश्चन और देखते हैं ताकि आप समझ पाए क्वेश्चन जो एग्जामिनर पूछता है। जैसे cos ten minus two x, क्या दिया है, ten minus two x equal to sine दिया है टेन, चलो मान लो टेन दिया है, टेन प्लस थ्री एक्स ये दिया है। आपसे पूछा है कि x की वैल्यू क्या होगी, आप बताओ। आप बोलो इन दोनों को सम को जोड़ दो, एंगल को, टेन एक्स ये आ गया प्लस ये टेन प्लस थ्री एक्स आ गया, इक्वल टू कितना है ninety degree. Ten minus two x को जोड़ना है, ten x plus three x का जोड़ोगे तो टेन और टेन कितना हो जाएगा ट्वेंटी, और टू एक्स में से मतलब थ्री एक्स में से टू एक्स चला जाएगा कितना हो जाएगा plus x equal to ninety degree. इतनी बात समझ में आ गई। फिर आप देखोगे x की भी जो वैल्यू आएगी, जो x की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से कितनी आ जाएगी x की वैल्यू, तो देखो ध्यान से x की वैल्यू जो आएगी यहाँ पे वो नाइन्टी में उधर चली जाएगी, ध्यान देना उधर चली जाएगी वैल्यू, तो टू लेस हो जाएगा, कितना आ जाएगा सेवेंटी डिग्री, कितना हो जाएगा सेवेंटी डिग्री। तो आप आराम से बोल सकते हैं अगर x की वैल्यू मैं पुट करूँ यहाँ पे, यहाँ पे पुट करूँ तो cos equal to ten minus two x equal to sine ten plus three x. अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो cos है टेन है, माइनस टू इंटू सेवेंटी रखूँगा, इक्वल टू साइन रखूँगा ten plus three into seventy रखूँगा, ठीक है। चलो फिर मैंने कहा यहाँ और देखो आगे सॉल्व करने के लिए, प्रूव करने के लिए मैं बता रहा हूँ आपको, आप समझ सको। चलो तो आपने बोला यहाँ से कि cos है टेन माइनस वन फोर्टी आ जाएगा, फिर आप इधर देखोगे तो ये साइन है कितना आ जाएगा ten plus two hundred ten आ जाएगा, तब तो ये आंसर दे देगा टू ट्वेंटी, और इधर दे देगा ये cos cos one thirty minus में माइनस में कितना दिया वन थर्टी। क्या ये सही है? आप ये कहेंगे क्या ये इक्वल है, तो मैं कहूँगा हाँ ये चीज़ इक्वल है, ये इक्वल है, ये इक्वल वैल्यू है, ठीक है। अब इसको जब हम पढ़ेंगे तो इस चीज़ को हम क्वाड्रेंट में पढ़ेंगे, फर्स्ट क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट, और ये वाली जो वैल्यू बन जाएगी वो थर्ड क्वाड्रेंट, और ये वाला क्या हो जाएगा फोर्थ क्वाड्रेंट। तो आपको पता है अगर साइन टू ट्वेंटी देखो अगर आप ध्यान से, साइन टू ट्वेंटी को हम लोग क्या बोल सकते हैं, sine one eighty plus forty बोल सकते हैं कि नहीं। तो आप बोलोगे इस वाले को बोलते हैं वन एट्टी, जस्ट आगे जाना चाह रहा मतलब थर्ड क्वाड्रेंट में आना चाह रहा है, तो ये सारा पैटर्न क्वाड्रेंट वाला है। क्या ये क्वाड्रेंट वाला है? बाकी ये वैल्यू इक्वल है, आप वैल्यू निकालोगे तो आ जाएगा, नहीं आएगा तो मैं ही सिखाऊंगा, मैं ही कहीं जाने वाला नहीं, मैं ही आपको सिखाने वाला हूँ, ठीक है। चलो तो आपको समझ में आ गया कि कभी भी अगर ऐसे दे तो आपको लगा लेना है। एक दो क्वेश्चन मैं आपको दे तो आप लगाइएगा, जैसे sine three x minus ten दिया है equal to x plus ten आपको दिया है, यहाँ से आपको निकालना है x की वैल्यू, क्या निकालना है आपको x। इसी प्रकार दूसरा क्वेश्चन है cos fifty plus x equal to x plus ten की जो वैल्यू है आपको निकालना है यहाँ पे x, क्या निकालना है आपको x की वैल्यू रिप्रेजेंट करनी। ये दोनों क्वेश्चन आपको करने हैं, आप इसको समझकर मेरे को कमेंट बॉक्स में करके बताइए कि x की वैल्यू यहाँ से क्या आएगी, ठीक है। चलो फिर आगे देखते हैं यहाँ पे हम लोग। चलो तो आपको समझ में आया, जैसे कि साइन और कॉस का रिलेशन बनता है सम एंगल का नाइंटी, वैसे ही tan और कॉट का भी बनता है। क्या बनता है? वैसे ही tan और कॉट का भी क्या होना चाहिए ना, एंगल का सम क्या होना चाहिए ना, नाइंटी होना चाहिए। कितना होना चाहिए? नाइंटी होना चाहिए। कैसे होना चाहिए देखिएगा, आप बोलोगे tan अगर जीरो डिग्री है, ये थर्टी डिग्री है, ये फोर्टी फाइव डिग्री है, ये सिक्सटी डिग्री है और ये नाइंटी डिग्री है, तो आप आराम से बोल सकते हैं यहाँ पे कि जो tan zero होगा, जो tan zero degree होगा वही cot ninety होना चाहिए, और जो cot जो tan thirty होगा वही cot क्या होना चाहिए, सिक्सटी होना चाहिए। वही cot क्या होना चाहिए, सिक्सटी, क्योंकि तभी तो नियम बनेगा कि tan zero degree का मान हमेशा cot ninety के बराबर होगा, तभी तो इन दोनों का एंगल का जो सम है वो हमेशा कितना होना चाहिए ना, नाइंटी डिग्री होना चाहिए। कितना होना चाहिए, नाइंटी डिग्री होना चाहिए। इसी प्रकार आपको ये बताया गया यहाँ से नियम कि tan अगर a है तो हमेशा वो हमेशा क्या होगा ना, आपके cot के b के बराबर होगा, क्योंकि a plus B हमेशा कितने होने चाहिए, नाइंटी डिग्री होने चाहिए। क्या होना चाहिए, हमेशा हमेशा नाइंटी डिग्री होना चाहिए। तो आप देखो ना यहाँ पे cot जो जीरो डिग्री है वही तो tan ninety है, और cot जो फोर्टी, सबसे बेस्ट एग्जांपल आप ये वाला देखो ना, tan forty five जो दिया है वही cot क्या दिया है, फोर्टी फाइव। इसका मतलब tan forty five cot forty five value आपस में बराबर है, यानी कि फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव आपस में मिला कितना है तो नाइंटी डिग्री है। कितना है, नाइंटी। तो नियम निकला यहाँ से आपके लिए, क्या निकला देखो कि जब भी हो तो tan a यानी कि a की वैल्यू और b की जो डिग्री दिया है हमेशा कितना होना चाहिए, नाइंटी डिग्री होना चाहिए। कितना होना चाहिए, नाइंटी डिग्री। तो इस पर भी सेम वैसे क्वेश्चन बनेगा जैसे एग्जामिनर ने दे दिया, tan two x equal to cot five x। तो आपको पूछा y की वैल्यू आप बताइए, थ्री एक्स मान लो, चलो three x. तो आप बताएंगे दोनों को जोड़ देंगे तो two x plus three x जो कितने के बराबर होना चाहिए, नाइन्टी डिग्री के बराबर। तो फाइव एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, नाइन्टी डिग्री। तो एक्स की वैल्यू जो कितना आ जाएगा वो एट्टीन डिग्री आ जाएगा। कितना आ जाएगा, एट्टीन डिग्री। कैसे पता चला? तो वही नियम कि टैन का कोई भी एंगल ले लो, कॉट के उसी एंगल के बराबर होगा जब दोनों एंगल का सम कितना होना चाहिए, नाइन्टी डिग्री होना चाहिए। कितना होना चाहिए, नाइन्टी डिग्री। कोई भी चीज़ आसान तो नहीं है, समझा रहे हैं। गर्मी आप देख ही रहेंगे कितना ज़्यादा गर्मी है, पसीने बह रहे हैं, तो आपके लिए इतना संघर्ष कर रहे हैं, थोड़ा सा आप भी कोऑपरेट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखो चलो एक क्वेश्चन और देता हूँ मैं। मैंने बोला टेन, चलो मान लो thirty plus x equal to cot ten plus x दिया है, तो आपको यहाँ से वैल्यू निकाला तो आप इन दोनों को जोड़ दो, thirty plus x equal to plus करना है तो plus ten plus x equal to कितना होगा, नाइन्टी डिग्री। थर्टी प्लस ये हो जाएगा फोर्टी और एक्स कितना हो जाएगा टू एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा नाइन्टी। फिर टू एक्स इक्वल टू कितना आएगा फिफ्टी, फिर एक्स इक्वल टू यहाँ से कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो ये सेम पैटर्न भी उसी पे फॉलो हुआ, किस पे, टेन और कॉट पे, ठीक है। फिर आप अगला देखेंगे, अगला तो सेम वैसा ही दिया जैसे सेक ए और कॉसेक बी का भी वैल्यू जब आप जोड़ेंगे ए प्लस बी तो ये भी कितना होना चाहिए, तो नाइन्टी डिग्री होना चाहिए। किस पर होना चाहिए, तो नाइन्टी डिग्री, ठीक है। जैसे आप देखो यहाँ पे, समझो यहाँ पे सेक जीरो डिग्री मान लो, ये थर्टी डिग्री है, ये फोर्टी फाइव डिग्री है, सिक्सटी डिग्री है और ये क्या है आपका नाइन्टी डिग्री है। तो सेक जो जीरो डिग्री होगा वही आपके कॉसेक नाइन्टी के बराबर होगा और जो कॉसेक जीरो होगा वही आपके सेक नाइन्टी के बराबर होगा, क्योंकि यही नियम तो फॉलो कर रहे हैं बार बार कि सेक ए का हो और कॉसेक बी का तभी बराबर हो सकता है जब ए प्लस बी का एंगल कितना दिया हो नाइन्टी। मतलब सेक अगर थर्टी ले रहे हो तो कॉसेक तुम्हें सिक्सटी लेना पड़ेगा बराबर दिखाने के लिए, क्योंकि सेक थर्टी का मान जो होता है वो कितना होता है, तो सिर्फ टू, कितना होता है टू, और कॉसेक सिक्सटी का मान कितना होता है, टू नहीं होता, आप समझना यहाँ पे। सेक थर्टी का मान कितना होता है, तो सेक थर्टी का मान होता है टू बाई रूट थ्री, तो कॉसेक सिक्सटी का मान भी क्या होता है टू रूट थ्री, ठीक है। इतनी बात समझना, इनकी वैल्यू आपस में क्या होती है, बराबर होती है। देखो अब चाहे सेक थर्टी का मान कॉसेक सिक्सटी का हमेशा क्या होता है ना, बराबर होता है। क्या होता है, हमेशा बराबर। क्यों, इनका एंगल का सम अगर नाइन्टी है तब इनका एक एक एंगल आपस में क्या होने वाला है, बराबर होने वाला है। जब उनका एंगल का सम नाइन्टी के बराबर होगा तभी, ऐसा नहीं एक कम आ रहा है एक ज़्यादा आ रहा है, तो ऐसा करके नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इस पर बेस जो क्वेश्चन है वो आप लगाएंगे, मैं आपको दे रहा हूँ। चलो cosec nine x plus ten equal to sec ten x plus twenty, तो एक्स वैल्यू बताना है, हो सकता है डेसिमल में आ रहा हो, फ्रैक्शन में, मिक्स फ्रैक्शन में आ रहा हो, आपको निकालना है, ठीक है। चलो cosec two x plus ten degree Equal to sec ten x plus ten degree. आपको बताना है यहाँ से x की वैल्यू। तो आप ये दोनों क्वेश्चन करिएगा। तो आज का जो हम लोगों ने टॉपिक कवर किया पूरा कवर कर लिया है, ठीक है। अगला जो हम लोग पढ़ेंगे, जो अगला पढ़ने वाले हैं, पूरा पूरा आपको trigonometry के हम लोग फंक्शन पूरे चार्ट पर से डिस्क्राइब करेंगे, फिर मैं आपको रेंज बताऊंगा, फिर होता है आपका रेसिप्रोकल मेथड, धीरे धीरे करके स्टेप बाय स्टेप करके हम लोग सारा चीज़ कंप्लीट करेंगे। तो बस आप ऐसे ही लगे रहे, आपको सारी बातें मैं समझाऊंगा, ठीक है। आप देखते रहेंगे, आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो कोशिश करिए कि लोगों को जाके बताइए trigonometry basics से पढ़ाई जा रही है, आप समझेंगे, थोड़ा सा कोऑपरेट करेंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। बाकी कोई भी चीज़ आसान नहीं है, थोड़ा सा लगना पड़ना है, ठीक है। बिना लगे कुछ मिलने वाला है नहीं, तो लगना पड़ता है आपको, ठीक है। बिना लगे कुछ नहीं हो सकता। चलिए ओके।